bageshwar dham sarkar यानी कि dhirendra shastri, इनके भक्तों के मुताबिक ये लोगों के मन की बात बिना कहे जान लेते हैं। इनके भक्तों में राज्यपाल से लेकर कई मंत्री तक शामिल हैं। लेकिन हाल ही में dhirendra shastri पर नागपुर में उनकी कथा के दौरान महाराष्ट्र के एक संगठन ने अंधविश्वास और जादू टोना को बढ़ावा देने का आरोप लगाया था। उन्हें चुनौती दी थी कि अगर वो इतने ही चमत्कारी हैं तो वो समिति के सामने आकर चमत्कार करके दिखाएं और अगर वो ऐसा कर पाए तो उन्हें 30 लाख रुपए दिए जाएंगे। लेकिन bageshwar dham sarkar ने इस चुनौती को एक्सेप्ट नहीं किया और वो 2 दिन पहले नागपुर से भाग निकले। आखिर कौन है ये चमत्कारी बाबा, क्यों लगे इन पर ये आरोप, क्या है पूरा मामला, चलिए जानते हैं आज के इस वीडियो में। सोशल मीडिया पर बाबा bageshwar dham को लेकर कई तरह की बातें कही जा रही हैं। कथावाचक आचार्य dhirendra shastri पर कई सवाल उठाए जा रहे हैं। उन्हें लेकर कहा जा रहा है कि वो देश में अंधविश्वास फैलाने का काम कर रहे हैं। उनके पास कोई सिद्धि नहीं है, बल्कि वो लोगों की भावनाओं के साथ खेल रहे हैं। क्या है पूरा मामला जानेंगे, लेकिन उससे पहले जानते हैं कि क्या है dhirendra shastri से bageshwar sarkar बनने तक का सफर। bageshwar dham का मंदिर और स्थान मध्य प्रदेश के छतरपुर में। बाबा bageshwar dham या बाबा bageshwar sarkar के गुरुजी का नाम धीरेन्द्र कृष्ण है, जिनको लेकर आज इतने सारे विवाद हो रहे हैं। आपको बता दें कि bageshwar dham का ये मंदिर बालाजी का मंदिर है। इस मंदिर को लेकर माना जाता है कि छतरपुर के गढ़ा गांव में एक पहाड़ी पर शंकर जी की एक मूर्ति स्थापित थी और पास ही में गांव के लोग अंतिम संस्कार करते थे। उस वक्त तक कुछ लोग वहां पर जादू टोना भी किया करते थे, लेकिन ये तब तक वहां पर छोटे लेवल पर ही किया जाता था। कुछ समय बाद dhirendra shastri के दादाजी ने शंकर जी के पास ही बालाजी की मूर्ति स्थापित करवाई और तब dhirendra shastri के दादाजी को दादा गुरु कहा गया था। अब बस दादा गुरु के टाइम से ही dhirendra shastri परिवार का संबंध उस जगह से हुआ जिसे आज bageshwar dham कहा जाता है। दादा गुरु के बाद dhirendra shastri के पिता भगवान सत्यनारायण की कथा सुनाया करते थे और खेती किया करते थे। और साल 1996 में 4 जुलाई को dhirendra shastri का जन्म हुआ। माना जाता है कि 12वीं तक पढ़ने के बाद धीरेन्द्र कृष्ण भी पिता की तरह भगवान सत्यनारायण की कथा सुनाने लगे थे। इस दौरान dhirendra shastri गढ़ा में मौजूद मंदिर में भी जाया करते थे। ऐसा माना जाता है कुछ साल पहले dhirendra shastri ने छतरपुर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें लोकल मीडिया को बुलाया गया था और उस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने सबसे कहा था कि उनका एक सिद्ध स्थान है गढ़ा, सब लोग वहां आकर दर्शन करें और चमत्कार देखें। dhirendra shastri का दावा था कि बालाजी ने उन्हें साक्षात दर्शन दिए थे। उस वक्त तो उन्हें उतनी पॉपुलैरिटी नहीं मिली, लेकिन कुछ समय बाद dhirendra shastri के साथ ऐसे लोग जुड़े जिन्होंने उन्हें सोशल मीडिया से जोड़ा और उसके बाद dhirendra shastri को कभी प्रचार की जरूरत नहीं पड़ी। फिर कुछ समय बाद टीवी पर चलने वाले धार्मिक चैनल्स ने भी उनका प्रसारण शुरू कर दिया था। अब तो dhirendra shastri कथावाचक dhirendra shastri बन गए थे। धीरे धीरे लोग उनके गढ़ा में मौजूद दिव्य दरबार में अर्जी लगाने लगे। अर्जी लगाने का प्रोसेस, bageshwar dham में लोग अर्जी लगाने के लिए नारियल को बांधते हैं और फिर bageshwar dham में ओम बागेश्वराय नमः मंत्र का जाप करते हुए लाल कपड़े में लिपटे नारियल को बांधना होता है। इस दौरान दिव्य दरबार का हिस्सा होने के लिए bageshwar dham से टोकन लेना पड़ता है। इस टोकन वाले को पर्चे में अपना नाम, मोबाइल नंबर और पता लिखकर bageshwar dham में जमा करना होता है। टोकन जमा होने के बाद जिस दिन दिव्य दरबार होने वाला होता है उस दिन की जानकारी बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर pandit dhirendra Krishna Shastri social media पर देते हैं। दिव्य दरबार से पहले एक लिस्ट जारी होती है जिसमें अर्जी लगाने वाले लोगों को मोबाइल नंबर के जरिए इन्फॉर्म किया जाता है। तब दिव्य दरबार में धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री द्वारा लोगों के मन में उठने वाले सवालों को और उनकी समस्याओं को बिना बताए एक पर्ची पर लिख दिया जाता है। उनकी यही सिद्धि है जिससे उन्होंने प्रसिद्धि पाई है और आज उनकी प्रसिद्धि इतनी फैल गई है कि जो पहाड़ी के नीचे का पंचायत भवन था, अब अच्छे खासे निर्माण के बाद बागेश्वर धाम बन गया है। इसके चलते आसपास की जमीनों की कीमत 80 लाख प्रति एकड़ तक पहुंच गई है। आज इस मंदिर में भक्तों का दर्शन एक बिजनेस बन गया है। विश्वास के चलते रोज या हजारों की भीड़ होती है जो मंगलवार और शनिवार को लाखों में बदल जाती है। लेकिन जैसे जैसे धीरेन्द्र शास्त्री को बागेश्वर सरकार की पहचान और शोहरत मिली है, वैसे वैसे इनके भक्तों की संख्या के साथ साथ इनको नापसंद करने वालों की भी संख्या बढ़ी है। इन दिनों तो बागेश्वर सरकार पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। बागेश्वर सरकार का नागपुर का विवाद। दरअसल नागपुर के रेशीम बाग मैदान में रामचरित्र चर्चा का आयोजन हुआ था और इसमें धीरेन्द्र शास्त्री का भी दरबार लगने वाला था। नागपुर में इस कथा की शुरुआत 5 जनवरी को हुई थी, जो कि 13 जनवरी तक चलने वाली थी, लेकिन उससे पहले इस कथा को 11 जनवरी को ही खत्म कर दिया गया था। दरअसल इसी बीच महाराष्ट्र की एक अंधश्रद्धा उन्मूलन समिति ने बाबा पर अंधविश्वास फैलाने का आरोप लगा दिया। नागपुर में जब इनका कार्यक्रम था तब जादू टोना विरोधी प्रचार प्रसार समिति के श्याम मानव ने उन्हें चुनौती दी थी कि वो वहां पर चमत्कार करके दिखाएं और समिति वालों के बीच दिव्य चमत्कारी दरबार लगाएं। जैसा कि धीरेन्द्र शास्त्री ये दावा करते हैं कि वो लोगों के मन की बात जान लेते हैं, तो ऐसे वो हम सब के बारे में जाने और सभी का सच बताएं, और अगर वो उनके बारे में सच बता देते हैं तो उन्हें गिफ्ट के तौर पर 30 लाख रुपए देंगे। ऐसे में उन पर आरोप लगे कि वो जहां 13 जनवरी तक नागपुर में रुकने वाले थे, तो चुनौती के चलते वो 11 जनवरी को ही वहां से निकल गए। उन पर आरोप लगाए गए थे कि धीरेन्द्र शास्त्री राम कथा के नाम पर भूत प्रेत का दरबार लगाते हैं और जादू टोना के जरिए अंधविश्वास को बढ़ावा दे रहे हैं। श्याम मानव ने बागेश्वर सरकार के खिलाफ कार्रवाई की अर्जी लगाई है और धमकी दी है कि पुलिस कार्रवाई नहीं करती है तो आंदोलन किया जाएगा। दरअसल महाराष्ट्र में जादू टोने के खिलाफ कानून है जिसे Maharashtra anti superstition and black magic act कहा जाता है, जो कि 2013 में बना था। इस पर धीरेन्द्र शास्त्री का कहना था कि उनको तो ऐसी कोई चुनौती मिली नहीं थी। आपको बता दें कि इन दिनों bageshwar sarkar की कथा रायपुर में चल रही है। वहीं नागपुर विवाद को लेकर धीरेन्द्र शास्त्री के मुताबिक भारत में तो हर किसी के लिए सबूत मांगा जाता है कि हनुमान जी की भक्ति अंधविश्वास है। वहीं जहां एक तरफ माना जा रहा है कि धीरेन्द्र शास्त्री नागपुर को डर की वजह से छोड़कर चले गए थे, वहीं धीरेन्द्र शास्त्री के मुताबिक उन्होंने वहां पर 7 दिन तक की कथा की थी और इस दौरान 2 दिन दरबार भी लगाया था। वो कहीं से भी भाग कर नहीं आए थे। शास्त्री के मुताबिक लोग सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए ऐसा कर रहे हैं। धीरेन्द्र शास्त्री के मुताबिक ये सभी आरोप उन पर नागपुर से निकल जाने के बाद लगे। वो इस विवाद को खत्म करने के लिए लोगों को रायपुर आने तक का किराया देने के लिए तैयार है। वहीं दोस्तों, अगर बाबा पर लगाए गए आरोप सही साबित होते हैं और उनके प्रवचन सही में अंधविश्वास फैलाने के दायरे में आए तो आईपीसी की धारा 416 के तहत बाबा के बयान को लेकर कार्रवाई हो सकती है। इसके साथ ही बाबा पर 508 के तहत भी केस दर्ज किया जा सकता है।
अगर कोई ऐसा कहता है कि भगवान या इष्ट देव की नाराजगी से किसी का कुछ हो जाएगा तो ये गुनाह बनता है, तो ऐसे में लोगों पर केस दर्ज किया जा सकता है। वैसे दोस्तों, नागपुर में तो हाल ही में ये विवाद उठा है, लेकिन dhirendra shastri का विवादों से कोई नया नाता नहीं है, बल्कि पहले भी कई बार अपने बयानों के चलते विवादों का हिस्सा बन चुके हैं। इससे पहले dhirendra shastri सीएम शिवराज सिंह चौहान को बुलडोजर बाबा बता चुके हैं और उनके इस बयान ने भी जमकर सुर्खियां बटोरी थी। इसके साथ ही बीजेपी विधायक प्रीतम सिंह लोधी के ब्राह्मणों पर दिए गए बयान का भी उन्होंने जमकर विरोध किया था। वहीं कुछ समय पहले ही इनका एक छुआछूत वाला वीडियो भी वायरल हुआ था। हालांकि तब बागेश्वर सरकार की ओर से कहा गया था कि उस वीडियो को एडिट करके पेश किया गया है। कुछ समय पहले शाहरुख खान की पठान मूवी का जब ट्रेलर लॉन्च हुआ था, उस वक्त भी बाबा बागेश्वर ने सभी से पठान मूवी को बॉयकॉट करने के लिए कहा था। उन्होंने कहा था कि चाहे कोई नेता हो या अभिनेता हो, जो भी सनातन धर्म का विरोध करे उससे दूर रहो। ऐसे ही एक बार बाबा की ओर से भी बयान दिया गया था कि चादर और फादर वालों से दूर रहो। उस वक्त उनका इशारा मुस्लिम और क्रिश्चियन लोगों की तरफ था। और अब बाबा नागपुर के इस विवाद का सामना कर रहे हैं। दोस्तों, क्या लगता है आपको, क्या बाबा बागेश्वर के ऊपर लगाए गए आरोप सही है या गलत? हमें हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।